हेलो बच्चों, I am Pulkesh, my physics mentor. आज हम Magnetism And Matter का पार्ट नंबर सेवन और उसमें क्या पढ़ने वाले हैं, मैग्नेटिक हाइस्टेरिसिस के बारे में चर्चा करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं, इसको करते हैं नीचे, इसको करते हैं हम कहाँ, साइड में। चलो ठीक है, हाइस्टेरिसिस की जो चर्चा रहेगी, स्टार्टिंग में कुछ और ही बोल दिया था ना, हाइस्टेरिसिस है ना, ऐसा कुछ बोल दिया था। चलो कोई नहीं, इसके बारे में चर्चा करेंगे। ये कर्व क्या बताता है, किसके बारे में चर्चा करता है और क्या चीज़ें करता है, इसके बारे में आज जानकारी लेते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात करेंगे हम सिर्फ और सिर्फ फेरा मैग्नेटिज्म मटेरियल्स की बात करेंगे। देखो होता क्या है, इसके पास अगर हम मैग्नेटिक फील्ड लगाते हैं फेरा मटेरियल के अंदर, ये फील्ड की सभी लाइनों को खींच लेता है, बहुत स्ट्रांग फील्ड बनाता है और फील्ड की डायरेक्शन में होता है। जीटा की वैल्यू बहुत स्ट्रांग होती है, बहुत ज़्यादा होती है, ये बात बोल सकते हैं। ये बातें लास्ट लेक्चर में बहुत प्यार से बताई हुई हैं, जाके जरूर देखें, एक बार फील आएगा। चलो ठीक है, अब हम काम करना स्टार्ट करेंगे इस मटेरियल के ऊपर। किस तरह, एक सोलेनोइड के अंदर फेरा मैग्नेटिज्म मटेरियल की बात करना स्टार्ट करते हैं। ये रख दिया, ठीक है। अब हमने क्या किया, फील्ड लगानी स्टार्ट करी, मैग्नेटिक फील्ड। इतना सा ही खेल है और इतने खेल में तुम खिलाड़ी बन जाओगे। इस पार्ट के अंदर, इस मटेरियल के अंदर कितना मैग्नेटाइजेशन हुआ सुनना चाहिए। इसका हमने एक कर्व बनाया, हिस्टेरिसिस कर्व जिसको बोलते हैं, उसकी चर्चा करेंगे। उसमें छोटे छोटे पॉइंट्स को देखना स्टार्ट करते हैं। आप H और B, यहां पर आप M एंड I भी लिख सकते हैं, कोई चर्चा में परेशानी नहीं करेगा आपको, सही चर्चा है। जैसे ही आप सबस्टांस पर फील्ड लगाना स्टार्ट करते हैं, आप आयरन की बात कर सकते हैं। आयरन को आप कितनी भी फील्ड दीजिए, वो एक टाइम पर अपनी लिमिट क्रॉस नहीं कर सकता। This is the saturation point. उस पॉइंट के बाद वो वहीं पर रुक जाएगा, मैग्नेटाइजेशन उतना ही रहेगा उसका। सही चर्चा है, चलो ठीक है। हमने जैसे ही फील्ड लगाना स्टार्ट किया, ये कर्व यहां से चला और दिखेगा नहीं, ग्रीन रेड, कुछ इस तरह से इसका कर्व बनना स्टार्ट किया। मतलब ए पॉइंट जो है इसको बोलते हैं पॉजिटिव सैचुरेशन पॉइंट।
इस पॉइंट पर आकर ये रुक गया, ऐसा बोल सकते हैं। फिर हमने क्या किया, हमारे शांति नहीं आई, हमने क्या बोला कि फील्ड को करना स्टार्ट करो कम। फील्ड को हमने क्या करना स्टार्ट कर दिया, डिक्रीज करना स्टार्ट कर दिया। फील्ड को आप जैसे ही डिक्रीज करना स्टार्ट करते हो, फील्ड को आपने बिल्कुल जीरो कर दिया, पर आप देखते हो यहां पर इसका जो मैग्नेटाइजेशन है वो जीरो नहीं हुआ। देखिए ना, आपने बिल्कुल जीरो कर दिया इसको, पर इसकी वैल्यू कुछ आई है। मतलब आपका जो ओबी पार्ट है, ओबी पार्ट को बोलते हैं, इसको रेड में दिखेगा नहीं राजा, ओबी पार्ट को बोलते हैं रिटेंटिविटी। मतलब हमने मैग्नेटिक फील्ड को क्या कर दिया, एम है भैया, क्या यार, मैग्नेटिक फील्ड को क्या कर दिया, जीरो कर दिया, बट अभी भी मटेरियल कुछ अपनी प्रॉपर्टी शो कर रहा है। ओ से लेकर छोटे बी पॉइंट की बात करी है ना, छोटे बी पॉइंट की बात करी है ना, सॉरी फॉर दिस, आपने भी वो बनाया इसलिए बोला मैंने। ये पार्ट क्या है, रिटेंटिविटी। कहने का मतलब इन दिस रीजन बोल सकते हो या इन दिस टाइप बोल सकते हो, in this OB the magnetic field value zero but material shows some magnetization. और आप जानते हैं बड़े आराम से कि फेरामैग्नेटिज्म मटेरियल इस प्रकार का होता है कि उसको हमने कुछ भी फील्ड की बात करते हैं वो लपक के पड़ता है उसको, एकदम फील्ड को जाने नहीं देता। सही चर्चा है, चलो ठीक है। अब हमारे को एक चर्चा और आई कि हम जो फील्ड लगा रहे हैं इस डायरेक्शन में, डायरेक्शन ऑपोजिट कर दो, क्या कर दो, डायरेक्शन ऑपोजिट कर दो। हमने इस डायरेक्शन को यहां से उठाकर यहां लगा दिया, ऑपोजिट लगा दिया। ऑपोजिट जैसे ही लगा देते हैं वही कंडीशन बनती है। ये देखिए यहां पर पहुंच गए सी पॉइंट पर। अब इस टाइम पर भी ये कुछ वैल्यू शो कर रहा है, कुछ वैल्यू शो कर रहा है। मतलब ओसी जो पॉइंट है आपका, इसको बोलते हैं कोहेसिविटी। अब कोहेसिविटी की अगर आप डेफिनेशन जानना चाह रहे हो तो बहुत ही सिंपल सी डेफिनेशन होगी, वेयर रिटेंटिविटी वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। या अपने बोल सकते हैं सब्सटेंस अपनी रिटेंटिविटी को खो देता है।
वो पार्ट क्या है? कोहेसिविटी। और पार्ट क्या है? ओसी वाला पार्ट है। सही चर्चा है, वो वाकिफ हो, होना पड़ेगा। B R is the retentivity, सही, चलो ठीक है। अभी भी आप क्या कर रहे हो, अभी आप क्या कर रहे हो, फील्ड लगा रहे हो ऑपोजिट डायरेक्शन में, और उसके लिए एक कंडीशन आपकी फिर आ गई, बेइज्जती होगी, फिर कंडीशन आ गई, ये आपका नेगेटिव सैचुरेशन पॉइंट आ गया। इसके बाद मटेरियल की लिमिट्स खत्म, मतलब अब बस होगी भाई। नहीं समझा? पहले आपने काम क्या किया, बहुत प्यार से समझिए, बहुत प्यार से। पहले आपने जब फील्ड देना स्टार्ट किया, एक लिमिट तक वो मैग्नेटाइज हुआ, मैग्नेटाइजेशन हुआ, पर हर मटेरियल की एक लिमिट है। जैसे हम बोलते नहीं क्या, इसके बाद अगर आप कुछ काम करेंगे तो ब्रेकडाउन कंडीशन आ जाएगी, फ्रैक्चर पॉइंट आ जाएगा। अरे गजब बात कर रहे हो। जब इलेवेंथ में जाओ, हमने जब कंडीशन पढ़ी थी, ग्राफ बनाया था प्लास्टिक के लिए, प्लास्टिक कंडीशन आ गई थी, उसके बाद फ्रैक्चर पॉइंट आ गया था। वही चीज, मतलब याद करवाने का तरीका बताया और कुछ भी नहीं। ये डी पॉइंट पे आ गई। अब आपने फिर वही काम किया, वैल्यू क्या करनी स्टार्ट करी, अरे भाई लाल है रे ये तो, वैल्यू क्या करनी स्टार्ट करी, कम करनी स्टार्ट करी। जैसे ही वैल्यू कम करते हैं, कम करते करते जीरो कर दी, पर प्रॉपर्टी ने अपनी ये जो प्रॉपर्टी है ये भी क्या है, रिटेंटिविटी शो करी, मैग्नेटाइजेशन शो किया। कंडीशन समझ आ गई, बिल्कुल क्लियर है, कोई चर्चा में बात नहीं है। तो ये जो पार्ट है ये रिटेंटिविटी का पार्ट है, ये जो पार्ट है ये कोहेसिविटी का पार्ट है। उसके बाद फिर वापस लगाने स्टार्ट करने स्टार्ट करी और इस तरह एक कर्व मिल गया बस। इसमें कोई दोहराई वाली बात नहीं है। एक साइड में आपने डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड की बात करी, फिर आपने मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को ऑपोजिट कर दिया। इतना सा पार्ट है हिस्टेरिसिस कर्व का, इसमें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। चलो ठीक है, अब थोड़ा सा ना इसकी चर्चा करते हैं। दो टाइप के हमने सॉफ्ट फेरोमैग्नेटिज्म मटेरियल और एक है हार्ड। हम्म, क्या कर रहे हो ऐसे?
इसमें क्या होता है, सॉफ्ट वाले की बात करते हैं। सॉफ्ट वाले में लो ही क्या होती है, रिटेंटिविटी होती है, और लो ही क्या होती है, कोहेसिविटी होती है। कहने का मतलब यह है कि अगर हम अप्लाइंग मैग्नेटिक फील्ड को हटा देंगे, अरे भाई, तो उसमें मैग्नेटाइजेशन हाथों हाथ खत्म हो जाएगा, तुरंत खत्म हो जाएगा। पर इसके पास हाई रिटेंटिविटी होती है और हाई क्या होती है, कोहेसिविटी होती है। मतलब इस पे अगर हम हटा देंगे मैग्नेटिक फील्ड को तो इसमें कुछ समय तक ये मैग्नेटाइजेशन अपनी प्रॉपर्टी को शो करेगा। और नहीं समझ आई सर? अरे बेटा, सॉफ्ट मतलब बहुत ही नादान सा, तन्हा सा, कोमल, सॉफ्ट हिंदी में बोले तो। तो हमने क्या बोला, जैसे इस पे हटाते हैं तो ये वापस वैसा ही हो जाता है, इसलिए बोला इसकी लो रिटेंटिविटी होती है और लो ही कोहेसिविटी होती है। और इसमें जो है, जो हार्ड वाले होते हैं, ये अपनी फील्ड दिखाता है, मैग्नेटिज्म फील्ड दिखाता है। अब इन चर्चाओं में, कर्व में जब हम मैग्नेटिक फील्ड को आगे पीछे इधर उधर करते हैं, इनमें कुछ हीट का लॉस होता है, उसको बोलते हैं हिस्टेरेसिस लॉस। बस इतना सा है, उस पार्ट में कुछ भी नहीं है और ना उसको बताने की आवश्यकता रहती है। आपका जो कर्व है वो आपको मैंने बताया है, वो मेन चीज़ है, वो बता दिया। सही चर्चा है। एक बार मैं वापस रिपीट कर देता हूँ, बहुत थोड़ा ब्रीफ हो जाएगा और थोड़ा सा प्यार से काम चलेगा। आ जाओ, फील लीजिए थोड़ा फील। हम्म, पहले हमने क्या किया, सोलेनोइड की चर्चा बिल्कुल तरीके से रहती है, आपको ध्यान है ना। सोलेनोइड के अंदर हमने एक मटेरियल डाल दिया, फेरोमैग्नेटिज्म। उस मटेरियल के अंदर, सॉरी, हमने मैग्नेटिक फील्ड लगानी स्टार्ट की पहले इस साइड से। आपने देखा एक कंडीशन आ गई, सैचुरेशन कंडीशन आई, उसके बाद ये कुछ फील्ड को हम धीरे धीरे कम करके जीरो होती होगी, फिर यहाँ पर आ गया तो हमने बोला कि जीरो करने के बावजूद भी मैग्नेटाइजेशन शो कर रहा है, मतलब हार्ड बोल सकते हैं, हार्ड मटेरियल्स। फिर धीरे धीरे कम होनी स्टार्ट की, ऑपोजिट करना स्टार्ट किया। इस पार्ट को क्या बोलेंगे, कोहेसिविटी, जहां पर रिटेंटिविटी की वैल्यू खत्म। और इस पॉइंट पे बाद हम वापस उस तरह कर्व को, फील्ड को धीरे धीरे कम करते गए और हमने देखा एक कर्व इस तरह बन गया। इस कर्व के अंदर थोड़ा हीट का लॉस होता है तो उसको क्या बोलते हैं, हिस्टेरिसिस लॉस बोलते हैं। वो पार्ट आता भी नहीं है आपके। चलो पढ़ना स्टार्ट करते हैं, कुछ भी नहीं है जी, सब बता दिया, एक एक चीज मिलेगी।
ओनली। अच्छा, अब दिमाग में चर्चा आएगी ऐसा डाया और पैरा में क्यों नहीं हुआ? बेटा डाई में तो होना पॉसिबल ही नहीं था, क्योंकि हम फील्ड लगाते हैं तो वो ऑपोजिट हो जाता है उसके। सही चर्चा है, इसलिए हमने फेरा का चुना, क्योंकि फेरा में हर चीज़ की वैल्यू क्या होती है, फुल होती है। किसके साथ? मैग्नेटिक फील्ड के साथ। ये हमेशा डायपोल अलाइन करते हैं, इसकी जीटा की वैल्यू बहुत मैक्सिमम होती है, ज़्यादा होती है। सही चर्चा, चलो ठीक। Only ferromagnetism material show magnetic hysteresis when ferromagnetic material is placed in external magnetic field. For magnetization the B increases with H non-linearly along OA की बात कर रहा है। देख बेटा, ये वाला, ये वाला पार्ट हम बढ़ा रहे थे और ये पार्ट आ गया। अब OA जो है वो पॉजिटिव सैचुरेशन कंडीशन बोला है मैंने आपको, सब में आपको ग्राफ मिलेगा, टेंशन मत लीजिए। देखो H को इज ब्रिंग टू जीरो, हम जीरो पे लेके आए, decrease along path A B, इस तरह से देखो, इसको कम करना स्टार्ट बोला था ना जी। Due to lagging behind of B with H curve is known as hysteresis curve, मतलब लैगिंग कर रहा है ना, आगे पीछे की बात कर रहा है, H और B के बीच की बात करेंगे, उसको बोलते हैं हिस्टेरिसिस कर्व। चलो ठीक है, कॉज देखते हैं जी। जब हम एक्सटर्नल मैग्नेटाइजेशन फील्ड H को जीरो कर देते हैं, हमने फील्ड को क्या कर दिया, जीरो कर दिया। The magnetic moment of some domains remain aligned in the applied direction of previous magnetizing field which result into the residual magnetism. मतलब हमने हटाने के बावजूद, बावजूद भी हमें कुछ मिला है। अब एक नॉर्मल सी चर्चा है, अगर आपको लास्ट लेक्चर देखा है तो स्टार्टिंग में हमने यही बोला था कि डाया मैग्नेटिज्म सब्सटेंस की अगर बात करें, इनमें डोमेन्स की बात ही नहीं, सॉरी डायपोल्स की बात ही नहीं करते, होते नहीं, कहाँ करेंगे, और उनकी वैल्यू ऐड करते हैं तो नेट जीरो आता है अप टू इलेक्ट्रॉन नहीं, एटम की बात कर रहे हैं। अब कुछ प्रॉपर्टी तभी शो होगी ना जब हम उसकी वो डायरेक्शन में अलाइन होंगे। अरे लाला अलाइन ही नहीं होंगे तो काम कैसे चलेगा, गजब। चलो ठीक है, ये आपको जो ओ बी छोटे वाला पार्ट है इसको बोलते हैं रिटेंटिविटी, ये रहा O B B R, ठीक है। Retentivity of a specimen is measure of the magnetic field remaining in the ferromagnetic specimen where the magnetism field is removed. जब हमने इसको रिमूव कर दिया फिर भी दिखा। अब उल्टा चलना स्टार्ट होगा, कोएसिविटी की बात करेंगे, आ गया कोएसिविटी, बोलेंगे coercivity and measure of magnetism field required to destroy the residual magnetism, मतलब रिटेंटिविटी खत्म, जीरो बोला था ना, वही चीज।
द फेरोमैग्नेटिक स्पेसिमेन, आपको ऐसा नहीं है पूरा थ्योरी बताया, मतलब पूरा थ्योरी में मिलेगा, थ्योरी में आपको ये बताया इसकी फील्ड को ऑपोजिट किया तभी तो ये हुआ ना भाई। अगर एक बहुत अच्छा दिमाग लगाते हो, बहुत सिंपल सा लॉजिक लगाते हो, ये प्लस की बात करता है या माइनस की बात करता है, कहानी खत्म, खेल खत्म। अरे यहाँ प्लस होता है, यहाँ माइनस नहीं होता राजा, तो वही तो बात है। तो नेगेटिव मैग्नेटिक फील्ड लगा दी, हाँ बोल सकते हो, क्या दिक्कत है। हाँ मैं लिख ले, लिख देता हूँ, ये लो, ए लो। अब ऐसा क्यों बोला? क्योंकि जब हमने इधर की ओर लगाई थी मैग्नेटिक फील्ड वो हमारी पॉजिटिव थी, और इधर की ओर लगाई है वो हमारी नेगेटिव हम मेजर कर रहे हैं। बिल्कुल बोल सकते हैं, हाँ कोई दिक्कत नहीं। और मैंने उसका नाम क्या दिया, ऑपोजिट दिया, क्या दिक्कत कर रहे हो, कोई और, और कुछ थोड़ी बोला। हम्म टाइप्स ऑफ फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की बात करेंगे। दो टाइप के होते हैं, सॉफ्ट और हार्ड। सॉफ्ट कौन से होते हैं? जिनके अंदर लो रिटेंटिविटी, लो कोहेसिविटी की बात करेंगे। इस कर्व का देखो, ये पार्ट देखो कितना छोटा है, और उस कर्व का देखना ये पार्ट इतना लंबा होगा। न, देख, अब देख, उस जो हमने डायग्राम बनाया था हमारे वाला, उसका पार्ट कुछ इस तरह आया था, छोटा इसलिए दिख नहीं रहा, इतना पार्ट था कम से कम। चलो ठीक है, पढ़ते हैं। दीज आर फेरोमैग्नेटिक, और इसको अप्लाई हटाने पर फील्ड खत्म है काम इसका। क्या बोला है? These are ferromagnetic materials in which the magnetization disappear on the removal of external magnetism field. जब इसको हटा देंगे तो ये क्या हो जाएगा? डिसअपियर हो जाएगा। समझ आ गई? लो रिटेंटिविटी, लो कोहेसिविटी की बात करना स्टार्ट करेंगे। आ जाइए, ये आपके सामने लो रिटेंटिविटी, लो कोहेसिविटी और स्मॉल लॉस। अब देख, लैगिंग कम होगी तो लॉस वैसे ही कम हो जाएगा। गजब बात, सही बात। Suitable for making electromagnets, cores, transformer, example soft iron used in magnetic shielding. सही चर्चा, चलो ठीक। हार्ड में क्या होगा? देख कितना बड़ा दिया है, इतना पार्ट है, तो बोला है ferromagnetic material which retain magnetization even after the removal. उसमें क्या है, फिर भी कुछ रहता है, पार्ट रिटेन रहता है। देख इसके अलावा कुछ भी नहीं है, बहुत ही आसान चीज है, ठीक है। ये वाला पार्ट देख, ये वाला पार्ट, इसको हार्ड बोलते हैं। High retentivity, high cohesivity and large loss होगा for permanent magnet, steel and alcano की बात करेंगे। ये डायग्राम फिर बना हुआ है।
आसान चीज़ है, मुश्किल तो नहीं है, बनाओगे तो बनती रहेगी। इसके अलावा कुछ भी पार्ट नहीं है और ये चैप्टर आपका यहीं ख़त्म होता है। इस तरह ना आजमाओ मुझे, इस तरह ना आजमाओ मुझे, उसकी तस्वीर ना दिखाओ मुझे, उसकी तस्वीर ना दिखाओ मुझे, ऐन मुमकिन मैं फिर लौट आऊँ, हाँ ऐन मुमकिन मैं फिर लौट आऊँगा, उसकी आवाज़ में बुलाओ मुझे। तो उम्मीद करते हैं लेक्चर समझ आया, पसंद आया, बराबर देखा, बराबर उतारा और बराबर ही घर वालों की बात माने हो। तो आज के लिए इतना ही, सभी को all the very best and thank you very much.